नमस्कार प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel के ऊपर। मेरा नाम है SANDEEP JYANI और हम पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं Civil Engineering. सभी को नमस्कार, गुड इवनिंग। Surveying के अंदर अब तक हमने सर्वे के बेसिक सब्जेक्ट क्या है, इसका इंपॉर्टेंस क्या है, इसके बारे में जो बेसिक बातें हैं वो जानना हमने शुरू कर दिया था। आज थोड़ा सा और गहराई में चलते हैं, surveying के कुछ और फंडामेंटल्स को जानते हैं इससे पहले कि हम इसके एप्लीकेशन वाले पार्ट के ऊपर जाएं। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप इस YouTube channel के ऊपर नए हैं तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपने अपनी ऐप अभी तक डाउनलोड नहीं की है तो आप कर सकते हैं अगर आप Civil Engineering कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए तैयारी कर रहे हैं। साथ ही साथ में TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर लीजिएगा, जिससे कि अगर मैं कोई डिटेल्स आप तक शेयर करना चाहूँ तो वो आप तक इंस्टेंटली पहुंच जाए। कोई भी PDF है, कुछ भी मैटर अगर आप तक भेजना है, मुझे कोई इन्फॉर्मेशन देनी है तो वो आप तक इंस्टेंटली पहुंचे। ऐप के ऊपर सुबह 9 बजे और सुबह 11 बजे ये दो सेशंस होते हैं। यूट्यूब के ऊपर evening 9 PM Monday to Friday हम पढ़ रहे हैं। दोस्तों अब तक हमने बात कर ली थी कि surveying सब्जेक्ट जो है उसके बेसिक्स, उसकी definition, importance and all that. आज बात कर रहे हैं हम फंडामेंटल्स एंड कॉन्सेप्ट्स। Surveying के जो वर्क है इनके बारे में अगर हम जानें तो surveying के वर्क को बेसिकली दो टाइप के अंदर हम क्लासिफाई कर सकते हैं। पहला फील्ड वर्क और दूसरा ऑफिस वर्क। कुछ काम जो फील्ड में करके आएंगे आप और उसके बाद कुछ काम ऐसे हैं जो आप ऑफिस में करेंगे। फील्ड वर्क्स की अगर हम बात करें तो फील्ड वर्क्स के अंदर पहला जो काम आ जाता है वो ये है कि आपको इंस्ट्रूमेंट्स का ध्यान रखना है। एज अ सर्वेयर अगर आप फील्ड में जा रहे हैं तो आपको adjustment and care of instrument रखना पड़ेगा। अब adjustment and care of instrument की अगर हम बात करें तो इसके अंदर आ जाएगा बेसिकली कि अगर आप चेन या टेप लेकर के जा रहे हैं फील्ड के अंदर तो चेन या टेप को आप सही टेंशन के साथ ही खींचेंगे। ऐसा नहीं है कि बहुत जोर से उसे खींच रहे हैं जिससे कि वो इंस्ट्रूमेंट ही खराब हो रहा है। न केवल हम उस इंस्ट्रूमेंट का नुकसान कर रहे हैं, साथ ही साथ में वो पूरा सर्वे हमारा गलत हो रहा है। तो जो surveying का कॉस्ट है वो हमारा वेस्ट जा रहा है। न केवल surveying का कॉस्ट वेस्ट जाएगा, उस पूरे प्रोजेक्ट के अंदर उसके जो इंपैक्ट होंगे वो भी बहुत ज्यादा होंगे। तो इसीलिए हमें इंस्ट्रूमेंट्स का भी ध्यान रखना है। ये सिर्फ उस पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट की कॉस्ट की बात नहीं है, ये ओवरऑल हमारे surveying की और उसके बाद पूरे प्रोजेक्ट को भी इंपैक्ट कर सकता है, इसीलिए हमें इसे ध्यान से रखना है। जब भी आप टेप को यूज कर रहे हैं उसे आप प्रॉपरली बाद में कलेक्ट करके फिर रखेंगे, स्ट्रेट रख करके मेजरमेंट्स करेंगे। चेन के लिए आप सही टेंशन का इस्तेमाल करेंगे, उसकी जो लिंक्स हैं या फिर उसके जो रिंग्स हैं वो अगर बेंड हो गए हैं, खराब हो रहे हैं, उन्हें आप रिपेयर करेंगे। कोई भी ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिनके अंदर जॉइंट्स हैं उनका प्रॉपर मेंटेनेंस करेंगे। उन पर अगर डर्ट आ गई है, मिट्टी आ गई है, वो ख़राब हो रहे हैं तो उन्हें क्लीन करके ही आप वापस रखेंगे। कंपास जैसे इंस्ट्रूमेंट्स अगर हैं, जिन इंस्ट्रूमेंट्स को प्रॉपर केयर की ज़रूरत है उन्हें बॉक्स के अंदर आप क्लोज करके रखेंगे। ट्राइपॉड स्टैंड है तो उसके आप लेग्स प्रॉपरली वाइडन करके उसके बाद उसे जो टेबल उसके ऊपर रखेंगे या फिर कोई भी इंस्ट्रूमेंट उस पर सेटअप कर रहे हैं अगर आप, तो उसके बाद ही आप करेंगे ताकि वो एक फर्म बेस उसको प्रोवाइड हो उस पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट को। अगर आप ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स यूज करेंगे, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स जैसे कि कोई लेंस यूज कर रहे हैं, आपने टैकियोमीटर यूज किया, थियोडोलाइट यूज किया, तो कोई भी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है जिनके अंदर लेंसेज यूज हो रहे हैं तो उन लेंस को बेयर हैंड से आप टच ना करें। आप अपने फोन के लेंस को भी नहीं टच करते हैं ना, कैमरा कोई भी होता है उसको भी आप, उसके लेंस को आप डायरेक्टली टच नहीं करते हैं क्योंकि फिर वो खराब हो जाएगा। तो इसी तरह से आप जो भी surveying के इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनका प्रॉपर ध्यान रखेंगे। So first point about field work, field work के जो टास्क हैं उनकी बात कर रहे हैं, उसमें है adjustment and care of the instrument. Second की बात करें तो surveying के मेजरमेंट्स आप करेंगे, फील्ड में जाके सर्वे के मेजरमेंट्स करेंगे। अब surveying मेजरमेंट में आप कौन-कौन सी मेजरमेंट लेते हैं? सो बेसिकली अगर हम कैटेगराइज करें तो आप हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कैलकुलेट करते हैं, दो पॉइंट्स के बीच में हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, फिर आप वर्टिकल डिस्टेंस कैलकुलेट करते हैं, हॉरिजॉन्टल एंगल कैलकुलेट करते हैं और वर्टिकल एंगल्स आप कैलकुलेट करते हैं। फिर apart from that horizontal distance में, मतलब आपको अगर कोई रोड कंस्ट्रक्ट करनी है तो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कैलकुलेट कर रहे हैं, आपको अगर ग्रेडियंट पता करना है तो वर्टिकल डिस्टेंस दो पॉइंट्स के बीच में हाइट कितनी है वो आप पता कर रहे हैं। हॉरिजॉन्टल प्लेन के अंदर एंगल मेजर करना है जैसा कि हॉरिजॉन्टल कर्व्स में आप देखते हैं। वर्टिकल एंगल मेजर करना है जैसे कि किसी बिल्डिंग की, किसी टावर की अगर हाइट मेजर करनी है तो आप वर्टिकल एंगल्स मेजर करते हैं एंड सो ऑन। कंटूर्स आप बनाते हैं जब भी आप वर्टिकल डिस्टेंसेस की बात करते हैं, एलिवेशन, लेवल लेना, ये सब चीजें आप करते हैं वर्टिकल डिस्टेंसेस के अंदर। तो मेजरमेंट में बेसिकली ये सब मेजरमेंट्स हम करते हैं। उसके बाद आपको जरूरत पड़ती है फील्ड नोट्स बनाने की। अब ऐसा तो नहीं है कि हम सर्वे कराए और सारा का सारा डेटा, कोई आपसे पूछे कि डेटा कहाँ है तो आप कहेंगे डेटा यहाँ है, स्क्रिप्ट कहाँ है, स्क्रिप्ट यहाँ है, तो ऐसा नहीं चलेगा ना, आपको प्रॉपर फील्ड नोट्स बनाने होंगे। अब प्रॉपर फील्ड नोट्स से हम कहना क्या चाह रहे हैं? सबसे पहली बात है कि जो आप फील्ड नोट्स को रिकॉर्ड करेंगे वो एक्यूरेट होने चाहिए, एक्यूरेसी होनी चाहिए उसके अंदर। जितना ज्यादा से ज्यादा प्रिसीजन अप्लाई कर पाए वो अप्लाई करना है ताकि एक्यूरेट रीडिंग्स आप ले पाएं। रीडिंग्स ही गलत हो गई तो फिर आगे का सारा काम भी हमारा गलत होता चला जाएगा। तो रीडिंग प्रॉपरली नोट करनी है, एरर कम से कम आए, हमारी वजह से जो एरर्स हो वो कम से कम हो। इंस्ट्रूमेंट भी ऑब्वियसली एक्यूरेट होने चाहिए, ज्यादा प्रिसाइज होने चाहिए। देन आता है लेजिबिलिटी।
तो लेजिबिलिटी क्या कहती है? लेजिबिलिटी का मतलब कि आपको ये बात हमेशा ध्यान में रखनी है कि ये जो सर्वे कर रहे हैं आप सिर्फ खुद के लिए नहीं कर रहे हैं, इस सर्वे को और भी लोग देखेंगे, जो भी आपके फेलो पर्सन्स हैं, जो आपके कलीग्स हैं, या फिर जो भी प्रोजेक्ट से एसोसिएटेड अदर पीपल हैं, वो सारे भी इस सर्वे को देखने वाले हैं। तो इसीलिए इसका जो भी आप नोट्स बनाएंगे, जो भी आप डेटा नोट करेंगे, वो एकदम प्रोफेशनल तरीके से होना चाहिए। जैसे आप अपने नोट्स बना लेते हैं, अपने लिए कुछ कुछ बातें लिख लेते हैं, वैसे नहीं होना चाहिए, एकदम प्रॉपर प्रोफेशनल वे में आप उसे लिखेंगे। नेक्स्ट आते हैं इंटीग्रिटी। इंटीग्रिटी का मतलब कि कुछ भी मिसिंग डेटा नहीं होना चाहिए। जो जानकारी, जितनी जानकारी लिखने की जरूरत है वो सारी पर्याप्त होनी चाहिए, ताकि कोई भी उसे पढ़े तो वो उसे कंप्लीटनेस वाली फील दे, कुछ भी उसके अंदर मिसिंग आउट नहीं होना चाहिए। It should be complete in all aspects. Next देखें अगर हम तो अरेंजमेंट, सीक्वेंस होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक काम कभी भी प्रोसीड हो रहा है फिर उसको आप कहीं और जाकर के रिपोर्ट कर रहे हैं। एक सीक्वेंस में, एक सीरीज में, एक कनेक्टेड पैटर्न के अंदर सारी चीजें मेंशन होनी चाहिए यहां पर। तो अरेंजमेंट इसके अंदर इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्लैरिटी, कि कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। कोई भी आप जो डेटा मेंशन कर रहे हैं उस डेटा को मेंशन करते वक्त, कोई जानकारी लिखते वक्त, चाहे वो इसी फॉर्म में ही हो कि आप कई बार अगर जैसे लिखते हैं कि आपने रीडिंग लिखी तो कुछ इस तरह से करके आपने लिख दिया, तो अब ये 256 है या 286 है या क्या लिखा हुआ है, तो ऐसी कंफ्यूजन्स नहीं होनी चाहिए। जब आप नंबर्स लिख रहे हैं उनमें क्लैरिटी होनी चाहिए, कुछ अगर ड्रॉ करके रिप्रेजेंट कर रहे हैं उसमें प्रॉपर क्लैरिटी रहनी चाहिए, कोई भी स्कोप फॉर कंफ्यूजन वहां पर नहीं होना चाहिए। तो रिकॉर्डिंग फील्ड नोट्स के अंदर एक्यूरेसी, लेजिबिलिटी, इंटीग्रिटी, अरेंजमेंट और क्लैरिटी, ये सब प्रेजेंट होना चाहिए। उसके बाद आ जाते हैं फील्ड बुक के ऊपर। तो फील्ड बुक के अंदर ये सारी जानकारी जो आप मेंशन कर रहे हैं, जो भी आपने डेटा कलेक्ट किया है, उन सबको प्रॉपरली आपको एंटर करना है। तो ये सब किस में आएगा? फील्ड बुक में। अब फील्ड बुक कौन सी ली जाए? फील्ड बुक ऐसे पेपर की होनी चाहिए या ऐसी फील्ड बुक होनी चाहिए जो कि ड्यूरेबल हो, आप उसे हैंडल करें, बार बार उसे रीड कर रहे हैं, उसमें नोट डाउन कर रहे हैं, तो वो लंबे समय तक सस्टेन कर जाए, ऐसा पेपर उसका होना चाहिए। मतलब हार्ड यूसेज को विदस्टैंड कर जाए, हार्ड यूसेज को भी विदस्टैंड कर जाए। अब किसी स्टेट के एग्जाम के अंदर एक क्वेश्चन ऐसा भी पूछ लिया गया कि आप फील्ड बुक में कौन सी पेंसिल का इस्तेमाल करते हैं, तो फील्ड बुक के अंदर जो आप पेंसिल यूज करते हैं वो थोड़ी हार्ड होनी चाहिए। थ्री एच पेंसिल जनरली हम यूज करते हैं। अब हार्ड पेंसिल क्यों यूज करते हैं? क्योंकि अगर हम इस बात को भूल जाएं, ना ध्यान में रखें कि डिजिटली भी सारे नोट्स लिए जा सकते हैं और सिर्फ ये माने कि पेन एंड पेपर का इस्तेमाल हो रहा है या पेंसिल एंड पेपर का ही इस्तेमाल हो रहा है, तो अगर हार्ड पेंसिल होगी तो हार्ड पेंसिल का जो मार्किंग है, जो भी आपने लिखा वो पेंसिल वाला पोर्शन अगर विद टाइम या विद यूज इरेज भी हो रहा है, हट भी अगर रहा है तो भी उसका इंडेंट जो बन रहा है, जो गड्ढा बन रहा है, वो आपको वहां पर क्लियरली दिखेगा। जैसे आप नोट्स बनाते हैं तो आपने एक पेज पर कुछ भी लिखा है अगर, तो आप पेज पलट के देखेंगे तो दूसरे पेज पर उसके निशान होंगे, तो वो निशान तो फिर भी बने हुए रहेंगे, इसीलिए हार्ड पेंसिल यूज करने के लिए कहा जाता है। So this is about field work. तो फील्ड वर्क के अंदर adjustment and care of instrument किया हमने, उसके बाद surveying के जो मेजरमेंट्स हैं वो किए, रिकॉर्डिंग फील्ड नोट्स प्रॉपर ध्यान रखते हुए इन सारी बातों का आपने फील्ड नोट्स प्रॉपर बनाए, एंड then field book के अंदर उनको प्रॉपरली आपने एंटर कर दिया है। अब बात आती है ऑफिस वर्क की। तो ऑफिस वर्क के अंदर अब क्या करेंगे, जब फील्ड में ये सब काम कर लिया है तो ऑफिस वर्क में मेजरली काम आ जाता है प्लॉटिंग का। ऑफिस वर्क में जो मेजर काम है वो किससे रिलेटेड है आपका, प्लॉटिंग से रिलेटेड है कि जो जानकारी आप लेकर के आए हैं अब उस जानकारी को आपको एक ड्राइंग के फॉर्म में, मैप के फॉर्म में प्लॉट कर देना है। जैसे कि अगर कोई आपके पास कोई एरिया था, कोई लैंड थी जिसको आपको प्लॉट करना है, उसके ऊपर कोई दो पर्टिकुलर लोकेशंस थी उनको आपको यहाँ पर इसके ऊपर शो करना है, कोई रोड थी उससे रिलेटेड प्लान है आपके पास, अगर आपके पास कोई पर्टिकुलर लोकेलिटी है, कोई सोसाइटी है, उससे रिलेटेड प्लान था, उसको प्लॉट करना है आपको यहाँ पर, तो वो आप ऑफिस वर्क के अंदर करने वाले हैं। सो ऑफिस वर्क के अंदर जब भी आप ये सब काम करेंगे तो इसको करने के लिए एक बेसिक सी चीज आपको चाहिए होगी, वो है स्केलिंग, कि कितना एरिया आपने मेजर किया। जैसे रोड अगर आप कंसीडर कर रहे हैं कि आपने 100 किलोमीटर की जो रोड है उसका सर्वे प्लॉट करना है एक ड्राइंग के ऊपर, तो ऑब्वियस सी बात है कि आपको कंसीडर करना पड़ेगा कि 1 centimetre is equal to 10 kilometre या 1 centimetre is equal to 5 kilometre, ऐसा स्केल मान करके आपको उसे प्लॉट करना पड़ेगा। अगर एक बिल्डिंग का ही आप प्लान उसके ऊपर ड्रॉ कर रहे हैं तो उस केस में आप 1 centimetre equals to 1 metre या 1 centimetre equals to 5 metre and so on, ऐसा स्केल अडॉप्ट कर सकते हैं, लार्ज स्केल अडॉप्ट कर सकते हैं छोटे एरिया के केस में आप यहाँ पे। तो स्केल की जरूरत आपको पड़ने वाली है ताकि आप उस ड्राइंग के अंदर इन सब बातों को रिप्रेजेंट कर पाएं। अब स्केल का तरीका क्या है, रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन क्या है, ग्राफिकल स्केल क्या है, स्केल के कितने टाइप होते हैं वो तो हम बाद में देखेंगे, लेकिन फिलहाल यहाँ पे हम ये मोटे-मोटे तौर पे बात कर रहे हैं कि ऑफिस वर्क के अंदर होता क्या है। Next, office work includes doing calculations for transforming the field measurements into a form of suitable for plotting. एक सूटेबल फॉर्म में हम उसे लेके आ पाए। ऑफिस वर्क में हम क्या-क्या कर रहे हैं, ऑफिस वर्क के अंदर वो सारी कैलकुलेशंस करेंगे जो भी हमने फील्ड पे नोट की थी, उन कैलकुलेशंस को करेंगे, स्केलिंग करेंगे, प्रॉपर यहां पर ला करके इसको प्लॉट कर लेंगे। अब जब आप इसे प्लॉट करेंगे, ड्राइंग्स बनाएंगे, तो इसके लिए आपको बहुत ही अच्छी जानकारी होनी चाहिए ज्योमेट्री की, ट्रिग्नोमेट्री की। आप ट्रायंगल्स की बात करेंगे, अलग-अलग ज्योमेट्रिकल फिगर्स की बात करेंगे, तो वो सब आपको पता होना चाहिए, जो बेसिक है इंजीनियर्स के लिए। तो आपको मैप कैसे ड्रॉ करना है, प्लान कैसे बनाना है, इसके बारे में पता होना चाहिए। आप अलग अलग रीजन्स को शेड कर रहे हैं, इंकिंग कर रहे हैं या लीजेंड्स प्रोवाइड कर रहे हैं। लीजेंड क्या होता है? अब एक तो होता है लीजेंड मतलब एक जो कथा, मतलब जैसे the legend of Bhagat Singh, तो एक स्टोरी बताई जाती है, एंशिएंट स्टोरी बताई जाती है, वीरता की कहानियां बताई जाती हैं, तो वो सब लीजेंड होती है। एक आप किसी पर्सन को बोलते हैं कि जिस जिन्होंने आउटस्टैंडिंग काम किया, कि जैसे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम है तो वो लीजेंड थे, तो जिन्होंने एक्सेप्शनल वर्क किया, बहुत ही फिनोमिनल काम किया, तो उन्हें हम लीजेंड बोलते हैं। फिर लीजेंड यहाँ पे हम किसे कह रहे हैं कि मैप के अंदर जो जानकारी दी है उसको पढ़ने के लिए आसानी मिल पाए कि आपने अगर ग्रीन कलर शेड किया है तो आपने वेजिटेशन या ग्रीनरी को शो किया उससे, तो वो आप क्या बता रहे हैं, आप लिंक कर रहे हैं, की दे रहे हैं उस मैप की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन के बारे में, उसकी इंफॉर्मेशन बता रहे हैं आप लिंक करके। तो लीजेंड्स का यूज कर रहे हैं, इंकिंग का यूज कर रहे हैं, शेड्स कर रहे हैं आप अलग अलग रीजन को, और फिर उन रीजन्स का आप एरिया कैलकुलेट करना होगा तो एरिया कैलकुलेट करेंगे, वॉल्यूम कैलकुलेट करना होगा तो वो कैलकुलेट कर रहे हैं, लेंथ्स कैलकुलेट कर रहे हैं, ये सब चीज़ें आप कर रहे हैं। Art and science of mapping, इसे हम क्या बोलते हैं? कार्टोग्राफी बोलते हैं। मैपिंग, मैप बनाने की जो आर्ट एंड साइंस है उसे क्या कहा जाता है? कार्टोग्राफी कहा जाता है। एज we discussed, legend क्या होता है? It is a key to the map and gives a brief explanation of symbols, colours and other things used to explain or represent various features on the map and are printed on the bottom of map. Map के बिल्कुल नीचे यहाँ पर ये सब हम प्रिंट कर देंगे, जिससे आप ये सारी जानकारियों को समझ पाएंगे कि हाँ हमने कहाँ पे शो किया है। अगर इस पॉइंट को मार्क कर दिया तो ये लोकेशन को शो कर रहा है, ग्रीन कलर हमने दिया है तो ग्रीन कलर वेजिटेशन वाले पोर्शन को शो कर रहा है एंड सो ऑन। तो वो की वर्क के अंदर आ जाता है। अब कुछ कुछ बेसिक सी चीज़ें आप यहाँ पर देख लीजिए। हो सकता है किसी एग्जाम में आपको ये सिंबल्स दे दें और उन सिंबल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिए जाएं आपसे। अगर ऐसा एरो दिखता है आपको, अगर इस तरह का एक एरो दिखाई देता है आपको, तो उसे हम क्या बोलते हैं? Meridian arrow. Meridian क्या होता है कल के सेशन में हम डिस्कस कर चुके हैं। इन शॉर्ट अगर आप समझना चाहें तो मेरिडियन हम रेफरेंस के लिए ले लेते हैं कि ये एक डायरेक्शन है। मेरिडियन का हमने बोला था कि अर्थ हमारी जो है इसका ये नॉर्थ पोल, इसका ये साउथ पोल। नॉर्थ पोल से साउथ पोल को कनेक्ट करते हुए अगर हम एक प्लेन पास करवा दें और वो प्लेन अर्थ के सरफेस पे जहां टच करेगा, कांटेक्ट करेगा, तो वो मेरिडियन हो जाएगा। तो ये नॉर्थ से साउथ हमारा ये जियोग्राफिकल मेरिडियन है। जिस भी पर्टिकुलर लोकेशन के अंदर, जैसे अगर हम बात करें तो इंडिया के अंदर अगर हम देखें, जिस पर्टिकुलर लोकेशन के अंदर हम होंगे वहां से नॉर्थ कहां पॉइंट कर रहा है वो हमें इस मेरिडियन डायरेक्शन के अंदर शो कर देना। आप जिस लोकेशन के ऊपर सर्वे कर रहे हैं तो नॉर्थ कहां पॉइंट कर रहा है वो आप इस मेरिडियन एरो से शो कर देते हैं। उसके अलावा कुछ और सिंबल भी हैं। अब इन सिंबल में से कुछ तो आप डायरेक्टली पहचान पाएंगे, कुछ नहीं पहचान पाएंगे। जो आप डायरेक्टली पहचान सकते हैं वो आप अभी इनमें से गेस करके देख लीजिए कौन कौन से हैं। जो नहीं पहचान पा रहे हैं या नहीं क्लैरिटी मिल पा रही है उनको हम समझेंगे। ऐसे पॉइंट्स जिनमें कंफ्यूजन हो सकती है, ऐसे वर्ड्स जो आपके लिए नए होंगे उनको हम एक्सप्लेन कर लेंगे। ऐसे जो हमें आते ही हैं उनके ऊपर ज़्यादा समय देने की ज़रूरत नहीं है। एक बार आप गो थ्रू करें स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक जितने भी आपको दिखाई दे रहे हैं। सो ये सिंबल क्या शो कर रहा है आपको, देन ये double line, double dotted line, फिर उसके बाद कुछ इस तरह से बीच में यहाँ पर सर्कुलर फॉर्म बनाया हुआ है। अगेन दो डबल लाइंस के साथ एक छोटी लाइन, यहाँ पर फुल, यहाँ पर डैश वाली, ये कुछ इस तरह से। सो यू कैन जस्ट थोड़ा सा ब्रेनस्टॉर्म करना है, सोच के देखना है कि हाँ क्या रिप्रेजेंट किया होगा इसने। चलिए कुछ कुछ आपने गेस करने की कोशिश की होगी इसमें, और देख लीजिए। अगर आप धुरंधर हैं तो आपने बता भी दिया होगा अब तक कि ये क्या क्या है, या सोच लिया होगा कि क्या क्या है ये। चलिए देखते हैं। सबसे पहले ये जो एरो है इसे हम बोलते हैं मेरिडियन एरो। इसे हम क्या कहते हैं? मेरिडियन एरो कहते हैं। सिंगल ट्रैक, एक सिंगल पाथ बना हुआ है, सिंगल रास्ता बना हुआ है, सिंगल ट्रैक है तो उसे हम कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। और डबल ट्रैक अगर है तो यहाँ पर एक ट्रैक इस तरफ शो कर रहे हैं, एक ट्रैक इस तरफ शो कर रहे हैं, तो डबल ट्रैक हम कुछ ऐसे शो करते हैं। तो सिंगल ट्रैक डबल ट्रैक के केस में कोई एज सच कंफ्यूजन नहीं है। पक्का रोड, पक्का रोड मतलब मेटल रोड को हम बोल देते हैं। मेटल मतलब जिसमें एग्रीगेट का आपने यूज किया है वो रोड। कच्चा रोड मतलब जो सिर्फ सैंड से या फिर सिर्फ सॉइल ही एग्जिस्ट कर रही है वहां पर, ज़्यादा से ज़्यादा हमने उसको अच्छे से कॉम्पैक्ट कर दिया है तो वो कच्चा रोड हो जाता है। तो इनको सॉलिड लाइन से शो कर रहे हैं और इसको हम ब्रोकन लाइन से शो कर रहे हैं, डैश वाली लाइन से शो कर रहे हैं। फुटपाथ को सिंगल डैश वाली लाइन से। अब ये जितने भी डैश वाले ऑप्शंस हैं ना, ये आपस में थोड़े से कंफ्यूजिंग होते हैं, तो एग्जामिनर को आइडियली इनमें से पूछना नहीं चाहिए या फिर क्वेश्चन में बोल देना चाहिए कि with reference to roads double solid line indicates, तो फिर तो ठीक है, हम बता सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं fencing post and rail fence. Fencing post and rail fence का मतलब फेंसिंग कर देना। आपका कोई प्लॉट था, आपका गार्डन था, आपका खेत था, आपने उसको क्या कर दिया, आप ऐसे बोलते हैं ना कि तारबंदी करवा रहे हैं, फेंसिंग करवा रहे हैं उसकी, तो फेंसिंग पोस्ट का मतलब वो जो वर्टिकल पिलर्स आप लगा देते हैं और फिर उनके बीच में आप रेल्स लगा देते हैं, तो ये fencing post and rail fence, fencing post के अंदर ये आपने पोस्ट लगा दिए और इन पोस्ट के बीच में आपने तीन तीन रेल्स लगाई हुई हैं। तो ये डबल रेल वाली फेंसिंग भी हो सकती है, ट्रिपल वाली भी हो सकती है, ये तीन वाली आपको यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। So these are fencing post और इनके बीच में रेल्स लगी हुई हैं। So fencing post and rail fence को हम कुछ ऐसे ब्रोकन लाइन से या डैश वाली लाइन से शो कर रहे हैं। अब फुटपाथ और ये आपस में कंफ्यूजिंग सी हो जाती है, तो जब तक हमें क्वेश्चन में रेफरेंस नहीं दिया जाए सो वी कांट टेल कि क्या पूछ रहा है, वो फुटपाथ है या फेंसिंग पोस्ट पूछ रहा है। देन टनल, अब टनल अगर रोड की भी हो सकती है, आप रोड पे जा रहे हैं, जैसे अटल टनल है तो रोड पे आप जा रहे हैं तो टनल आ गई, तो टनल आप समझते हैं, तो टनल इस तरह से शो की हुई है। रोड की है या फिर रेल रोड। अब ये रेल रोड क्या चीज होती है, जैसे यूएस के अंदर अगर हम बात करें तो वहां पर इन वर्ड्स का ज्यादा यूज होता है। हम सिर्फ क्या समझते हैं, अगर हमें कोई बोल दे रेल या रेलवेज बोल दे तो दिमाग में पिक्चर क्लियर है कि हम बात कर रहे हैं वो स्टील के ट्रैक्स की या रेल्स की जिनके ऊपर ट्रेन चलती है, तो that is pretty much clear. वहां पे इसे रेल रोड बोल दिया जाता है, यूएस, कनाडा, फिर इनके अंदर रेल रोड या रेलवेज में भी इन्होंने फर्दर कैटेगराइजेशन बनाए हुए हैं कि अगर सिंगल ट्रैक है तो उसे आप रेल बोलेंगे, रेल रोड तब बोलेंगे कि डबल ट्रैक है। तो हमें उतने कंफ्यूजन्स में नहीं जाना है, हमें सिर्फ इतना पता होना चाहिए कि रेल रोड अगर कहीं पे लिखा हुआ है तो रेल रोड का बेसिकली मतलब रेलवेज से ही है। The meaning of both railway and rail road is the same. They both refer to a track on which a train runs. उसके बाद आते हैं नेक्स्ट हमारे पास टनल रोड हो गया हमारा, कैनाल्स एंड डिचेस के ऊपर। तो कैनाल वो बड़ा रास्ता है, वो बड़ा चैनल है जिसके थ्रू पानी ट्रेवल कर रहा है, आर्टिफिशियल चैनल जो हमने बनाया हुआ है इरिगेशन पर्पसेस के लिए, नेविगेशन पर्पसेस के लिए। इरिगेशन मतलब खेतों में पानी देने के लिए, नेविगेशन पर्पस मतलब कि हम उस कैनाल के थ्रू नेविगेट कर रहे हैं। आप फोन से नेविगेट करते हैं ताकि आप रोड पे ट्रेवल कर पाए, रास्ता पता हो आपको, तो आप नेविगेट करते हैं, फोन नेविगेशन में हेल्प करता है आपके। तो वैसे ही अगर हम कैनाल के थ्रू नेविगेट करें, हम अपनी एक बोट ले लें, स्पीड बोट ले लें, स्टीमर ले लें, कुछ भी ले लें, जिसके थ्रू हम इसके अंदर अगर ट्रेवल कर पाएं तो ये नेविगेशन कैनाल हो जाएगी। फ्लड को कंट्रोल करने के लिए बनाई अगर हमने तो फिर उस अकॉर्डिंगली उसका नाम हो जाएगा एंड सो ऑन। अगर इलेक्ट्रिसिटी पर्पज के लिए, पावर कंजम्पशन के लिए बनाई तो पावर कैनाल, फीडिंग पर्पज के लिए तो feeder canal and so on. तो वो सब इरिगेशन में हम पढ़ लेंगे। तो ये कैनाल है हमारे पास, और डिच होता है छोटा सा रास्ता, खेत के अंदर पानी देने के लिए छोटा सा रास्ता है, उसे हम बोल देते हैं डिच। तो कैनाल एंड डिचेस को इस तरह से, इन दो लाइंस के बीच में गैप ज्यादा है और इस लाइन, लाइन के बीच में गैप कम है, तो कैनाल एंड डिचेस को इस तरह से हम शो कर देते हैं।
एक्विडक्ट्स एंड वाटर पाइप्स, जहां पर भी आपको पानी का छोटा सा कंड्यूट, एक रास्ता, एक पाइप लेकर के जानी है, तो उन्हें हम क्या बोल देते हैं, वो वाटर पाइप्स हो जाती हैं या एक्विडक्ट्स। एक्विडक्ट हम क्रॉस ड्रेनेज स्ट्रक्चर में भी पढ़ते हैं कि एक कैनाल है और एक नेचुरल स्ट्रीम है, वो बहते हुए जा रहे हैं, अगर वो एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं तो आपने नेचुरल स्ट्रीम के ऊपर कैनाल को रख दिया तो उसे भी हम एक एक्विडक्ट के थ्रू लेकर के जाते हैं। तो एक्विडक्ट्स एंड वाटर पाइप्स को भी हम ऐसे ब्रोकन लाइन से शो कर देते हैं। सॉलिड लाइन में कैनाल एंड डिचेस को शो किया जाता है। उसके बाद डैम, नोन टू एवरीवन कि डैम क्या होता है, और डैम का सिंबल भी लगभग क्लियर है यहाँ पर कि इस तरफ से रिवर का पानी आ रहा है, यहाँ पे हमने एक बैरियर बनाया हुआ है, वो डैम है। ब्रिज, ये आपको यहाँ पर कोई रास्ता दिखाया गया है, रोडवे हो सकता है ये, और उसके नीचे से पानी क्रॉस कर रहा है यहाँ पे। So this is mentioned as a bridge. Pond या लेक, वो आपको यहाँ पर इस तरह से शो किया हुआ है कि एक डिप्रेशन के अंदर पानी भरा हुआ है। स्ट्रीम, पानी की कोई धारा निकल रही है कहीं से। फॉल्स एंड रैपिड्स पे आ जाते हैं। फॉल्स, जब भी आप किसी जगह घूमने जाते हैं, आप माउंटेन्स पे जाते हैं कहीं भी घूमने, या थोड़ा हिल स्टेशन वाला रीजन होता है, तो आप क्या कहते हैं, यू ऑलवेज लुक फॉर कि वाटरफॉल कहाँ है इस एरिया में, वाटरफॉल में चलते हैं, वहाँ पे एंजॉय करेंगे, कितना सीनिक ब्यूटी होता है, अच्छा व्यू होता है। तो फॉल्स आप देखते हैं, तो फॉल्स मीन्स जहाँ पे भी पानी एक लेवल से सीधा डायरेक्ट गिर रहा है, फिर वहां पर बहुत ज़्यादा टर्बुलेंस है, रैपिड मिक्सिंग है, रैपिड्स वहां पर प्रेजेंट है, नीचे रॉक्स होने की वजह से उसके अंदर बहुत ज़्यादा टर्बुलेंस क्रिएट हो रहा है। तो फॉल्स एंड रैपिड्स जो हैं उन्हें हम कुछ इस तरह से शो करते हैं। So this is falls and rapid को रिप्रेजेंट ऐसे किया जाएगा। नेक्स्ट आता है रोड इन एम्बैंकमेंट। नेक्स्ट वाले ये जो फिगर्स हैं पहले आप इन्हें ध्यान से देख लीजिए, फिर उसके बाद वो होते क्या हैं इनकी बात करेंगे। तो ये रोड इन एम्बैंकमेंट, एम्बैंकमेंट या तटबंध कह लीजिए, आप बनाते हैं आसपास के ग्राउंड से उस पर्टिकुलर रीजन को एलिवेट करने के लिए, या फिर इस तरफ अगर एक तरफ पानी था तो उस पानी का बहाव सीपेज दूसरी तरफ ना आए, तो इसलिए आप वहां पर एम्बैंकमेंट बना देते हैं। तो एम्बैंकमेंट मींस नेचुरल ग्राउंड से आपने कुछ ऊपर उठा दिया है, सॉइल को फिल करके कॉम्पैक्ट करके अच्छे से। उसके ऊपर अगर आप रोड बना रहे हैं तो रोड इन एम्बैंकमेंट है वो। इसको शो करने के लिए ये जो रोड है इसके साइड्स में ऐसे लाइन शो कर दी जाती हैं, तो ये रोड इन एम्बैंकमेंट है। रोड इन कटिंग की बात करें तो अब रोड के साइड से लाइंस नहीं शुरू होंगी, बाहर से शुरू होंगी। तो रोड को नीचे दिखाया गया है, रोड को कट करके प्रोवाइड किया गया है। एक्चुअल में ये कैसे दिखते हैं, रोड इन एम्बैंकमेंट की बात करें तो लेट से कि कोई इस तरफ नेचुरल स्ट्रीम थी, पानी था, या हो सकता है सी था, तो यहाँ पे आपने एक एम्बैंकमेंट बनाई हुई है और इस एम्बैंकमेंट के ऊपर रोड कंस्ट्रक्ट कर दी गई। So this is road in embankment. यहीं पे अगर आप बात करें कि रोड इन कटिंग, तो जैसे हिली रीजन्स में आपको देखने को मिलता है कि इट इज नॉट सुटेबल, अगर ये हिल या फिर ये जो एलिवेटेड लैंड फॉर्म था ये एज इट इज ऐसे एग्जिस्ट करता रहता और हम कोशिश करते कि हम रोड कैसे बनाएं, ऐसे बना दें, अगर हम रोड को यहाँ से ऐसे उठाते उठाते इसके ऊपर से निकाल दें तो फिर हमें बहुत ज़्यादा ग्रेडियंट प्रोवाइड करना पड़ता है, ऐसे बहुत ज़्यादा स्टीप चढ़ाई हो जाती, ज़्यादा ग्रेडियंट प्रोवाइड करना पड़ता, हैवीली लोडेड व्हीकल क्या पता ना जा पाते, उनको इतना ट्रैक्शन नहीं मिल पाता। तो इसीलिए हमने इस रोड का ग्रेडियंट बनाए रखने के लिए यहाँ पर इस रोड को कट कर लिया। यहाँ पर ये जो एलिवेटेड लैंडफॉर्म था या जो हिल था, उस हिल के अंदर कटिंग करके हमने रोड को प्रोवाइड कर दिया। So this is road in cutting, road in cutting, road in embankment. I hope clear होगा। नेक्स्ट गार्डन को शो करना है तो गार्डन को कुछ इस तरह से शो कर सकते हैं। हालांकि ये दिखने में चिड़िया जैसा लग रहा है, लेकिन ये आपको यहाँ पर प्लांटेशंस, वेजिटेशंस गार्डन के अंदर दिखाई दे रही हैं। नेक्स्ट मार्शी ग्राउंड, मार्शी या फिर दलदली रीजन, जो दलदल है जहां पर, तो उसे हम क्या बोलते हैं, मार्शी ग्राउंड। तो मार्शी ग्राउंड को कुछ इस तरह के सिंबल से हम शो करते हैं। नेक्स्ट ये जो लिजर्ड या छिपकली जैसा आपको दिखाई दे रहा है, ये एक्चुअल में बहुत बड़े-बड़े ट्रीज दिखाए हुए हैं, जंगल को ये रिप्रेजेंट कर रहा है। जब आप अपने प्राइवेट जेट में ट्रैवल करते हैं तो आपको कैसा दिखता है व्यू, नीचे जो खेत होते हैं वो कुछ इस तरह के दिखते हैं। सो ये कल्टीवेबल लैंड के बारे में आपको ऐसे शो किया हुआ है। अगर बगीचे या बाग आपने लगाया हुआ है तो उसको हम ऑर्चर्ड बोलते हैं। ऑर्चर्ड को कुछ इस तरह से शो किया गया है। आप इन्हें इमेजिन कर सकते हैं कि ये फ्रूट्स जैसे यहाँ पर शो किए हुए हैं। सो, ये आपके मेन मेन जो कुछ चीज़ें ऐसी हैं, जैसे आपको ये नहीं पता होगा शायद कि मार्शी ग्राउंड क्या होता है, आपने नाम नहीं सुना होगा, हो सकता है आपने ये नहीं सुना हो कि रोड इन कटिंग नाम सुन लिया हो लेकिन एग्जैक्टली नहीं पता हो, तो आप ये मेन मेन चीज़ें साथ साथ में देखते चलिएगा। नेक्स्ट है फेंस ऑफ एनी काइंड या बोर्ड फेंस हो। बोर्ड फेंस या रेल फेंस में बस बेसिक डिफरेंस वहीं पे है कि वहां पे सिर्फ हमने वो रेल्स का यूज किया, यहाँ पे बोर्ड्स का अगर यूज कर रहे हैं तो इसे हम बोर्ड फेंस बोल देते हैं। नेक्स्ट आती है barbed wire fence. Barbed wire अब तक तो आपने सुन लिया होगा, अगर एस्टिमेट भी पढ़ा है तो भी वहां पे वर्ड हम यूज करते हैं। बार्ब्ड वायर वो जो कांटों वाली तार होती है, जनरली आपको देखने को मिलती है कि दो स्टेट्स की जो बॉर्डर और दो कंट्रीज की जो बॉर्डर होती है वहां पे आपको बार्ब्ड वायर देखने को मिलती है, जो कांटों वाली तार होती है। लोग अपने घर के अंदर, खेत के अंदर, जहां पे भी उन्हें ज्यादा प्रोटेक्शन चाहिए होती है वहां भी यूज कर लेते हैं सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से। सो बार्ब्ड वायर वो जो कांटों वाली तार होती है उसे कहते हैं हम। देन स्मूथ वायर फेंस, अगर वायर जो है वो स्मूथ यूज की गई है तो स्मूथ वायर फेंस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। देन रेल फेंस, जैसा हमने अभी थोड़ी देर पहले वो देखा था कि रेल से अगर फेंस बनाई हुई है। हेज फेंस, हेज फेंस जो झाड़ियां या फिर आप ऐसे कह लीजिए कि प्लांटेशन का इस्तेमाल करके अगर हमने फेंसिंग की हुई है, जैसे आपने अपने घर के अंदर घर को, घर का जो स्ट्रक्चर है उसको और अपने गार्डन को सेपरेट किया हुआ है, या आपने अपने गार्डन के अंदर फर्दर सेपरेशंस किए हुए हैं, किसकी मदद से, हेज फेंस की मदद से। आप पार्क में जाते हैं तो पार्क में भी देखते हैं ना कि आप वहां पर हेज फेंसिंग की हुई होती है, अलग-अलग पोर्शन में डिवाइड कर रखा होता है, एक किड्स प्ले एरिया बना दिया, एक योगा वाला एरिया बना दिया, एक कोई वहां पर फाउंटेन वाला एरिया बना दिया, तो उन सबको कैसे सेपरेट किया हुआ होता है, हेज फेंसिंग से सेपरेट किया हुआ होता है। सो दिस इज पर्टिकुलर, ये जो ग्रीन वाला पोर्शन दिखाई दे रहा है दिस इज हेज फेंसिंग। अगर आपने फेंसिंग कर रखी है स्टोन का यूज करके, पत्थर का यूज करके, स्टोन्स यूज किए हुए हैं वहां पर, तो वो स्टोन फेंसिंग हो जाएंगे। कहीं से अगर टेलीफोनिक लाइन जा रही है तो उसे आप ऐसे टी से शो करेंगे, टेलीफोनिक लाइन या टेलीग्राफ वाली लाइंस जा रही हैं वो ऐसे शो कर दी जाती हैं। Power line again broken line या डैश वाली लाइन से पावर लाइन मतलब इलेक्ट्रिसिटी वाली लाइंस जहां से जा रही हैं वो इससे शो कर रहे हैं। वॉल को सॉलिड लाइन से शो कर रहे हैं, gate को कुछ इस तरह के सिंबल से हम शो कर रहे हैं। क्लियर? नेक्स्ट आते हैं उसके बाद कुछ और छोटे छोटे टर्म्स के ऊपर। वॉल और gate को अगर एक साथ रिप्रेजेंट करना होगा तो वो हम ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे, बीच में gate, आसपास में वॉल। बिल्डिंग लार्ज स्केल की है तो ऐसी, कच्चा बिल्डिंग है तो डैश लाइन से। हट को रिप्रेजेंट किया है तो ये हट आप ऐसे कह सकते हैं कि आप टॉप व्यू से ऐसी हट दिख रही है आपको। देन फिर उसके बाद ये जो हमारे रिलीजियस बिल्डिंग्स हैं ये आपको शो की जाती हैं। बेंचमार्क की बात करें तो बी एम से आप शो कर रहे हैं। ओपन वेल अगर आपके पास है तो बाहर सर्कल अंदर डैश। अब ये सर्कुलर शेप में है तो ये वेल को रिप्रेजेंट करता है। अगर ये थोड़ा सा इरेगुलर शेप करके दे दे तो वो आपका लेक भी हो सकता है, लेक को रिप्रेजेंट करते हैं वहां पे हम। देन ट्यूबवेल को रिप्रेजेंट करना है तो ट्यूबवेल को हम कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, एक हैंड पंप जैसा सा ये दिखता है। फिर उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास आता है फुटपाथ, ये ब्रोकन लाइन से हम शो कर रहे हैं ऐसे। और मेटल्ड रोड को दो सॉलिड लाइन से, अनमेटल्ड रोड या जो कच्चा रोड है उसे हम ब्रोकन लाइन से शो कर रहे हैं। मेटल्ड रोड मतलब जो पक्की सड़क है, अनमेटल्ड जिसके ऊपर आपने एग्रीगेट यूज नहीं किया है, मेटल यूज नहीं किया है। मेटल यूज करके, मेटल को ऑब्वियसली एक बाइंडिंग मटेरियल चाहिए, एग्रीगेट यूज करेंगे तो या तो आप बिटुमिन यूज करिए, बिटुमिनस कंक्रीट यूज करिए, या फिर आप सीमेंट कंक्रीट यूज करिए, तो आपकी मेटल्ड रोड बनेगी। अनमेटल्ड में आपने ऐसे ही रास्ते को कॉम्पैक्ट किया हुआ है, बस नेचुरल सॉइल को कॉम्पैक्ट कर दिया है या विदाउट मेटल आपने रोड बना दी, तो अनमेटल्ड रोड कहलाती है ये। सो ये हमारे बेसिक बेसिक ड्राइंग्स जो यूज करते हैं उसमें जो सिंबल्स हम यूज करते हैं उनके बारे में बात हो गई। अब आते हैं surveying के जो प्रिंसिपल्स हैं इनके ऊपर। What are the principles of surveying? Surveying के प्रिंसिपल की बात करें तो surveying के दो प्रिंसिपल हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है। पहला कहता है working from whole to part. अब इसको बहुत ही सिंपल से एग्जांपल से आप समझिएगा कि अगर आपको कोई डिस्टेंस मेजर करना है, आपको डिस्टेंस मेजर करना है और वो डिस्टेंस कौन सा मेजर करना है, ए बी डिस्टेंस मेजर करना है। इस ए बी डिस्टेंस को मेजर करने के लिए लेट से ये ए बी डिस्टेंस एक्चुअल में कितना है, हंड्रेड मीटर ले लेते हैं। ये भी डिस्टेंस एक्चुअल में हंड्रेड मीटर है। आपके पास एक चेन है या टेप है, आपके पास चेन या फिर टेप है जो कि ट्वेंटी मीटर लेंथ की ही है।
अब आप ए और बी के कंट्रोल पॉइंट्स, आप ए और बी को कंट्रोल पॉइंट्स बना दिया आपने, ये पॉइंट्स एस्टेब्लिश कर लिए, अपनी ड्राइंग के ऊपर रिप्रेजेंट कर लिया, फील्ड पे आपने पॉइंट्स को लोकेट कर लिया कि ये हमारे कंट्रोल पॉइंट्स हैं। अब आप इन कंट्रोल पॉइंट के अकॉर्डिंग अगर चलेंगे तो आपकी रीडिंग सही होगी, अगर आपने इनके अलावा कोई और पॉइंट लिया तो हो सकता है गड़बड़ आ सकती है। कैसे? अगर आप ये कहते, अगर आप ये कहते कि हम 20-20 मीटर पे पॉइंट्स ले लेते हैं, तो ए बी के बीच में सी डी ई ऐसे पॉइंट्स ले लेते हैं जिससे कि हम इस ए बी डिस्टेंस को पूरा एग्जैक्टली प्लॉट कर पाए। ये अभी प्लॉटेड नहीं है, ये अभी तक ड्रॉन नहीं है, हमें इसे प्लॉट करना है। तो थोड़ा लाइटर शेड से इसे ले लेते हैं हम, ये भी प्लॉटेड नहीं है। अब अगर आपने पहले ये कहा कि मैं ए सी एक पॉइंट ले लेता हूं, आपने कहा कि मैं एक पॉइंट ए सी ले लेता हूं जो कि 20 मीटर का होगा, तो आपने ए सी लिया, फिर उसके बाद सी डी, फिर उसके बाद ये 20 मीटर, आपने ये अलग-अलग पॉइंट्स कंसीडर कर लिए। अब इन पॉइंट्स को लेते वक्त अगर आपने गड़बड़ कर दी, आपने कहा कि ए सी मैंने लिया 20 मीटर, मान लीजिए ये आपने सही ले लिया, फिर आप जब सी डी ले रहे थे कि अब सी से मुझे डी पॉइंट लेना है 20 मीटर पर, तो हो सकता है आप ऐसे चले जाएं, आप यहां पर डी की जगह डी डैश चले गए। फिर आपने क्या किया कि मैं डी डैश से आगे नेक्स्ट पॉइंट कंसीडर करूंगा 20 मीटर पर, तो हो सकता है आप यहां पर ई की जगह ई डैश पे पहुंच जाएं। फिर आपने कहा कि मैं ई से आगे 20 मीटर कंसीडर करूंगा, तो हो सकता है आप यहां पर एफ की जगह एफ डैश पे पहुंच जाएं एंड सो ऑन। फिर उसके बाद आप बी पे पहुंचे, तो आप ये रीडिंग्स गलत कर देंगे, ये रीडिंग्स आप गलत कर देंगे कि अगर एक जगह रीडिंग गड़बड़ हुई, सी की जगह अगर एक जगह गड़बड़ हो गई और फिर आगे इसी के रेफरेंस में आपने रीडिंग्स लेते चले गए आप, तो आपकी सारी रीडिंग्स गलत हो जाएंगी, ओवरऑल आपका ए बी डिस्टेंस गलत आ जाएगा। इसी के बजाय अगर आप कंट्रोल पॉइंट्स मानेंगे ए बी को ही, इन्हीं के रेफरेंस के अंदर ही आप सारे पॉइंट्स को कंसीडर करेंगे, आप इन्हीं के रेफरेंस के हिसाब से कि ए बी के हिसाब से आप पहले सेट कर देंगे, ए बी के हिसाब से आपने प्रॉपर रेंजिंग की और आपने प्रॉपरली सेट कर दिया कि ये पॉइंट सी, ये पॉइंट डी, ये पॉइंट ई, ये पॉइंट एफ, ये पॉइंट आपका बी। आपने पहले इन मेन पॉइंट्स के हिसाब से बाकी बीच के छोटे-छोटे पॉइंट्स एस्टेब्लिश कर दिए। अब इनके बीच में मेजरमेंट्स लिया। अब आपने अगर ए से सी के बीच में मेजर लिया 20, मान लीजिए रीडिंग सही थी। अब अगर सी से डी के बीच में ये रीडिंग सही भी नहीं थी, मान लीजिए 20 की जगह 19 मीटर आपने ले ली, 19.5 मीटर ले ली, तो सिर्फ और सिर्फ एरर यहीं पे आएगा, यहीं पे लोकलाइज होगा, बाकी रीडिंग्स को वो इंपैक्ट नहीं करेगा। तो हम कहते हैं कि आप होल से पार्ट की तरफ चले जाओ, आप माइनर कंट्रोल पॉइंट्स आगे फर्दर इसके अंदर ले लीजिए मेन कंट्रोल पॉइंट्स एस्टैब्लिश करने के बाद, जिससे कि एक जगह की रीडिंग्स में अगर एरर है भी तो वो बाकी रीडिंग्स को इन्फ्लुएंस ना करे। एक बहुत बड़ा एरिया है, उसको आपने मेजर कंट्रोल पॉइंट्स ले लिए और फिर इन मेजर कंट्रोल पॉइंट्स के हिसाब से आपने इसे फर्दर छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर लिया। अब इन छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करने से फायदा क्या हुआ कि अगर इस पर्टिकुलर रीजन का एरिया कैलकुलेट करते वक्त कोई गड़बड़ हुई भी तो बाकी एरियाज के अंदर ये इन्फ्लुएंस नहीं डालेगा। यहीं पे अगर जो मेजर आपके ये कंट्रोल पॉइंट्स थे इनको इस्टेब्लिश करने में आपने कोई गड़बड़ कर दी तो फिर तो आपका पूरा एरिया के अंदर बहुत बड़ा एरर आ जाएगा। सो, इसीलिए हम कहते हैं कि working from whole to part, the main objective of working from whole to part is to localize the error where यहां पर अगर आप पार्ट टू होल जाएंगे, पार्ट से होल की तरफ, जैसा कि हमने ये वाला एग्जांपल लिया था कि अगर आप पार्ट से होल, इस छोटे-छोटे पार्ट से पूरे की तरफ अगर आप जाने की कोशिश करेंगे तो ज्यादा बड़ा एरर आ जाएगा। सो होल टू पार्ट में अगर एरर आने के चांस है तो वो लोकलाइज हो जाते हैं एक पर्टिकुलर सेगमेंट में। नेक्स्ट आता है locating a point by at least two points of reference. अब टू पॉइंट्स ऑफ रेफरेंस आपको देने होंगे। जैसे अगर आपके पास एक पॉइंट है ए, आपके पास दूसरा पॉइंट है बी। अब सी को लोकेट करने के लिए बताना पड़ेगा ना कि ए से 10 किलोमीटर चलने पर सी आता है, बी से 5 किलोमीटर चलने पर सी आता है। तो क्या करेंगे, स्केलिंग करके अप्रोप्रिएट स्केल ले लेंगे। उसके बाद हम कहेंगे कि एक टेन किलोमीटर, 10 किलोमीटर के इक्विवेलेंट एक आर्क ड्रॉ कर लो। तो हमने यहाँ पर ए से एक 10 किलोमीटर के इक्विवेलेंट आर्क ड्रॉ की, फिर बी पे कंपास रखा, कंपास वो वाला कंपास जो बचपन में यूज करते थे ना हम, प्रकार वाला। अब 5 किलोमीटर की आर्क यहां पर ड्रॉ करनी है तो यहां पे आर्क ड्रॉ कर ली, तो आपको ये पॉइंट मिल गया ना सी कि यहां से 10 किलोमीटर और यहां से 5 किलोमीटर के डिस्टेंस पे, मतलब सी को आप एग्जैक्टली लोकेट कर सकते हैं। आपको अगर ये बताया जाए कि सी को पता करने के लिए ए बी, अगर आपको ये पता है कि एंगल बी ए सी कितना है, अगर आपको ये एंगल पता हो, अगर आपको ये पता हो एंगल ए बी सी कितना है, ये दो एंगल अगर पता हो तो भी हम सी को लोकेट कर सकते हैं। सो दो पॉइंट्स ऑफ रेफरेंस अगर आपके पास हैं तो आप अच्छे से थर्ड पॉइंट को डिफाइन कर सकते हैं। किसी पॉइंट को डिफाइन करने के लिए टू पॉइंट्स ऑफ रेफरेंस आपके पास हो सकते हैं। और भी बहुत सारे केस बन सकते हैं। अगर आपके पास परपेंडिकुलर डिस्टेंस है और ए बी नोन है, उसके थ्रू आप पता कर सकते हैं।
समझ में आ रहा है आपको? ठीक। सो ये हमारा है locating a point by at least two points of reference. दोनों के दोनों अपने आप में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है और ऐसा नहीं है कि ये क्वेश्चन आज से 10 साल पहले पूछे गए थे तो अब नहीं पूछे जाते, आज भी पूछे जाते हैं, रिसेंट एग्जाम्स में भी पूछे गए हैं। So working from whole to part and locating a point by at least two points of reference. Next आते हैं यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट में। तो यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट के अंदर हम कौन-कौन सी मेजरमेंट करते हैं? हम हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस मेजर करते हैं, हम वर्टिकल डिस्टेंस मेजर करते हैं, हॉरिजॉन्टल एंगल मेजर करते हैं और वर्टिकल एंगल मेजर करते हैं। हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कि जैसे आप अपने रूम में हैं तो आप अपने रूम के अंदर एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर फ्लोर के ऊपर आप डिस्टेंस मेजर कर लीजिए। So this is kind of a horizontal distance. Vertical distance measure करना है तो आपके फ्लोर के बीच में और सीलिंग के बीच में कितना डिस्टेंस है, वर्टिकल डिस्टेंस आपने मेजर कर लिया। फिर हॉरिजॉन्टल एंगल अगर आपको मेजर करना है तो हॉरिजॉन्टल एंगल बेसिकली क्या हो जाएगा, जैसे क्रिकेट आप देखते हैं तो क्रिकेट के अंदर एम्पायर अपने हाथ की मूवमेंट को ऐसे करता है, तो अगर उसने क्रिकेट के अंदर एम्पायर ने अपने हाथ की मूवमेंट को यहाँ से लेकर के ऐसे यहाँ तक किया तो 180 डिग्री उसने एक एंगल बनाया। वो 180 डिग्री का एंगल उसने कौन से प्लेन में बनाया, हॉरिजॉन्टल प्लेन के अंदर उसने बनाया है। यहीं पे अगर अंपायर ऐसे खड़ा हुआ था और वो अगर 6 को डिनोट कर रहा है तो वो क्या करता है, अपने हाथ को पूरा ऐसे ऊपर लेकर के जाता है। तो अब उसने अपने हाथ को यहाँ से लेकर के यहाँ तक 180 डिग्री का एंगल बनाया। कौन से प्लेन में बनाया है ये, वर्टिकल प्लेन के अंदर बनाया है। कौन से प्लेन में, वर्टिकल प्लेन में। तो वर्टिकल एंगल हो गया, हॉरिजॉन्टल एंगल, वर्टिकल एंगल, ये हम एंगल्स मेजर करते हैं। कुछ बेसिक सी यूनिट्स हैं, जनरली स्टेट के एग्जाम्स में ये ज्यादा ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि वन माइल के अंदर कितने मीटर्स होते हैं, कितने किलोमीटर होते हैं, नॉटिकल माइल के अंदर कितने होते हैं। तो ये बेसिक सी बातें आप याद रखना। या अगर कभी कंफ्यूज करवाने के लिए आपको यूनिट्स इन सब में पूछ ले, स्केल कन्वर्ट करवाना आपसे पूछ ले कि स्केल बता दीजिए कि किसके इक्विवेलेंट होगा। जैसे कि अगर आपको ये बोले representative fraction for representative fraction for 1 mile can be represented corresponding to corresponding to 1 is to how much, या मीटर्स के फॉर्म में आपसे पूछ लेगा तो आपको बताना है कि 1 mile is equal to 1.609 kilometre होता है या फिर 1609 मीटर होता है। तो आप उसे 1 is to 1609 represent कर सकते हैं किलोमीटर, फिर उसे मीटर में कन्वर्ट करना है आपको।
ठीक, तो ये वैल्यूज आप याद कर लीजिएगा। 1 माइल कितने फीट के बराबर, 1 माइल कितने किलोमीटर, कितने मीटर के बराबर। 1609 metre, 1 mile is equal to 1609 metre. 12 inch 1 foot के बराबर होते हैं, मल्टीपल होता है तो फीट बोल देते हैं उसे हम। 3 फीट इक्वल्स टू 1 यार्ड के बराबर होते हैं। 100 लिंक 66 फीट या 1 चेन के बराबर, 10 चेन्स एक फरलॉन्ग के बराबर होते हैं। एक माइल के अंदर 8 फरलॉन्ग होते हैं। 1852 मीटर्स को हम 1 नॉटिकल माइल्स बोलते हैं। हम एयरप्लेन्स की लैंग्वेज में, शिप्स के लैंग्वेज में, वेसल्स के लैंग्वेज में वहां पर नॉटिकल माइल्स वो यूज करते हैं। एरिया की यूनिट्स की बात करें तो एरिया के अंदर आपको पता है एक फुट के अंदर 12 इंच होते हैं, तो 12 into 12 144 square inch हो गया। 100 स्क्वायर मीटर को हम 1 आर बोलते हैं, A R E. 1 are is equal to 100 square metre. 10 raise to the power 4 metre square में एक हेक्टेयर होता है, तो 1 हेक्टेयर में 100 आर हो जाते हैं। 1 एकड़ के अंदर 0.1 एकड़ में 10 स्क्वायर चेन्स होती हैं और 1 आर के अंदर 0.0247 एकड़्स एग्जिस्ट करते हैं। 1 एकड़ is equal to 43560 square feet. 1 square mile 640 acres के बराबर, 1 स्क्वायर माइल 2.590 किलोमीटर स्क्वायर के बराबर होती है। हेक्टेयर टू एकड़ का जो कन्वर्जन होता है वो 2.4 टाइम्स का होता है। अब ये ऐसे क्वेश्चन कहाँ पूछे गए हैं, एक बार इंजीनियरिंग सर्विसेज में पूछा था, 4 स्टेटमेंट दे दिए, इनमें से कौन कौन सा सही है, तो उसमें ऐसे कन्वर्जन्स दिए हुए थे। तो कभी कभार किसी एग्जाम में आ जाते हैं, so you should have this handy written in your notes. Next आते हैं वॉल्यूम की यूनिट्स के ऊपर। सो यूनिट्स ऑफ वॉल्यूम में 1 गैलन होता है equal to 0.00455 metre cube. So this gallon is, ये ब्रिटिश स्टैंडर्ड वाला गैलन है। अब ये जो अंग्रेज लोग होते हैं ये गैलन्स की टर्म्स में बात करते हैं, आप हम लीटर्स में रेयरली बात करते हैं ना। हम पेट्रोल पंप पे जाते हैं तो क्या बोलते हैं कि भैया 100 रुपये का इकट्ठा ही पेट्रोल डाल दो, टैंक फुल कर दो 100 रुपये में, 100 रुपये में फुल कर दो। लेकिन इन जनरल हमारे जो मेजरमेंट्स चलते हैं वो कैसे चलते हैं, लीटर्स में चलते हैं। अंग्रेज लोग किस में कैलकुलेट करते हैं, गैलन्स में, कि इतना फ्यूल, इतना गैस, इतने गैलन्स मैंने गैस लोड करवाया अपने व्हीकल के अंदर। सो ये ब्रिटिश के अंदर होता है 0.0455। अगर हम बात करें अमेरिकन या कैनेडियन के फॉर्म में तो वो लगभग, अ, 0.0034 के आसपास होता है। सो लगभग आप ये मान लीजिए, इसे इंटू थाउजेंड कर दीजिए तो 4.55 लीटर्स इक्वल्स टू 1 गैलन। अगर ब्रिटिश टर्म्स में बात करें, यूके में जैसे अगर आप लंदन जाएंगे कहीं कभी तो वहाँ पे आप ऐसा देखेंगे, और अगर यूएस या कनाडा साइड तो वहाँ पे लगभग 3.4 लीटर्स के आसपास। Next, 1 cubic yard is equal to zero point, uh, zero point seven six four five metre cube. अब आप एक छोटी सी बात और देखेंगे, वो क्या कि अगर आपने एक आर, एक सर्कल था, इस सर्कल की रेडियस अगर आर है, इस सर्कल की रेडियस अगर आर है, तो इस आर रेडियस के सर्कल के अंदर अगर मैं ये आर ही लेंथ की एक आर्क ले लूं और एक और रेडियस ले ली आर, ये दो रेडियस के बीच में कितना एंगल होगा अगर ये जो इन दोनों रेडियस के बीच की आर्क है ये आर्क लेंथ भी आर हो जाए। आई रिपीट वंस अगेन, ये दो रेडियस के बीच में एंगल कितना होगा अगर इनके करस्पॉन्डिंग आर्क की लेंथ भी आर है। अब याद करो वो बचपन के दिन जब angle is equal to arc upon radius हुआ करता था। सो आर्क की लेंथ कितनी आर, रेडियस कितना आर, तो एंगल की वैल्यू कितनी आ गई वन। और इस एंगल को हम कहते हैं रेडियन। इसे हम क्या कहते हैं? रेडियन कहते हैं। अब रेडियन की बात करें अगर, तो एक रेडियन को फिर फर्दर आप कन्वर्ट कर लीजिए, किसमें? डिग्री में कन्वर्ट कर सकते हैं आप इसे। तो वन रेडियन को हम डिग्री में जब कन्वर्ट करेंगे तो आप इसे लिख सकते हैं 180 बाय पाई, 180 डिग्री बाय पाई। फिर एक डिग्री के अंदर 60 मिनट होते हैं, एक मिनट में 60 सेकंड्स होते हैं। ये सेकंड कौन से हैं? एंगल की यूनिट्स की बात हो रही है यहां पे। तो टोटल इतने सेकंड्स हो जाएंगे। इसे जरा आप सॉल्व करके बताएं कि ये कितना आएगा। इसे आप सॉल्व करके बताएं कि ये कितना आएगा। 20, 62, 64। तो ये किसकी यूनिट है? ये एंगल की यूनिट है। अगर आपसे कोई पूछे वन रेडियन इज इक्वल टू, तो आपको बताना है 20, 62, 64 सेकेंड्स। इसे हम बोलते किस में हैं? इसे हम सेकेंड्स में ही बोलते हैं। फिर हमारे प्यारे यूट्यूबर्स ने हमें बताया है ना कि एक दिन में कितने सेकंड होते हैं। एक दिन में 24 आवर्स, एक घंटे में 60 मिनट और एक मिनट में 60 सेकंड, तो 86400 सेकेंड्स। तो ये किसकी यूनिट है? ये टाइम की यूनिट है, ये एंगल की है। बोल सेकंड्स ही रहे हैं।
समझ में आ गया? ठीक, चलें आगे बढ़ेंगे। यूनिट्स ऑफ एंगल के अंदर पहला आपको ये समझना था कि रेडियन किसको बोलते हैं, ये भी बेसिक क्वेश्चन आते हैं और आगे जाकर के सेंसिटिविटी वाला जो चैप्टर आएगा उसमें भी काम आएगा हमारे। ये एंगल होता क्या है, दो लाइंस के बीच में जो एक पर्टिकुलर पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही है वहां पे उनके बीच में कितना एंगल है, कितना दूसरी लाइन डेविएट कर रही है पहली लाइन से, तो ये बताता है आपको तो कि उनकी डायरेक्शन के अंदर डिफरेंस कितना है, उन दोनों की डायरेक्शंस में डिफरेंस कितना है। Radian is the angle between two radii of a circle. दो रेडियाई हैं एक सर्कल की और इनके बीच का जो आर्क लेंथ है वो भी रेडियस के बराबर है, तो उस केस में ये जो एंगल होगा वो वन रेडियन के बराबर होगा। इस बार एग्जाम में क्वेश्चन क्या आया, इस बार एग्जाम में क्वेश्चन आया कि one circumference is equal to, इनसे रिलेटेड आपसे पूछा था यहां पर। सेक्साजेसिमल सिस्टम है तो इसके अंदर वन सरकमफेरेंस 360 डिग्री के बराबर होती है, वन डिग्री में 60 मिनट होते हैं और वन मिनट में 60 सेकेंड्स होते हैं। सेंटीसिमल सिस्टम के अंदर वन सरकमफ्रेंस 400 ग्रेड्स के बराबर होती है, वन ग्रेड 100 सेंटीग्रेड के बराबर और वन सेंटीग्रेड जो है वो 100 सेंटी सेंटीग्रेड के बराबर होते हैं। आर सिस्टम की बात करें तो एक पूरा सरकमफ्रेंस 24 आवर्स रिप्रेजेंट करता है, फिर उसके बाद वही अगेन वन मिनट 60 सेकेंड को रिप्रेजेंट करेगा, वन आवर 60 मिनट्स को रिप्रेजेंट करेगा एंड सो ऑन। तो ये हमारे अलग अलग सिस्टम हैं जिसके अंदर हम एंगल्स को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इनसे रिलेटेड बस ऐसा ही क्वेश्चन आता है कि वन सरकमफ्रेंस कितने ग्रेड्स के बराबर। इनसे रिलेटेड हम यूज करते हैं जब भी हमें एंगल्स के अंदर वैल्यू यूज करनी होती है, कन्वर्जन्स करने होते हैं, तो हमें यूज करना आना चाहिए। ठीक, नेक्स्ट आते हैं स्केल के ऊपर। स्केल क्या होता है? जब भी आपको लार्ज एरिया को ड्राइंग के ऊपर प्लॉट करना है तो स्केल की जरूरत पड़ेगी। और अब स्केल हम दो तरह से लिख सकते हैं, एक न्यूमेरिकल फॉर्म में, एक ग्राफिकल फॉर्म में स्केल को लिखा जा सकता है। स्केल यूज करते कितना है जनरली उसकी बात करें अगर हम, तो टोपोग्राफिकल सर्वे, टोपोग्राफिकल किसी जगह के फीचर्स बताने हैं, टोपोग्राफी बतानी है, तो उसे टोपोग्राफिकल सर्वे हम कहते हैं। बिल्डिंग साइट से रिलेटेड जो होता है वो लगभग वन सेंटीमीटर इक्वल्स टू twenty metre या उससे कम। टाउन प्लानिंग स्कीम्स के अंदर अब स्केल थोड़ा और छोटा हो जाएगा क्योंकि एरिया बड़ा हो रहा है तो स्केल छोटा होता चला जाएगा। One upon fifty, one centimetre upon fifty into hundred, तो वन बाय फाइव थाउजेंड हो जाएगा। तो ये स्केल छोटा है ना as compare to one upon two thousand. तो स्केल जैसे जैसे एरिया बढ़ेगा तो स्केल छोटा होता चला जाएगा, स्मॉल होता चला जाएगा। लोकेशन सर्वे में फिर इससे और छोटा स्केल, स्मॉल टोपोग्राफिकल मैप्स जो हैं उसके अंदर और छोटा हो जाएगा एंड सो ऑन। फिर cadastral map, geographical map, longitudinal sections, उसके बाद क्रॉस सेक्शनल। इनमें बस आपको एक सीक्वेंस पता होना चाहिए कि अगर आप एक बिल्डिंग से बड़े एरिया की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं तो स्केल रिड्यूस होता जाएगा। ऑब्जेक्टिव में मैच द फॉलोइंग भी अगर आएगा तो बस सीक्वेंस मैच कर लेना आपके, सबसे कम स्केल किसका होना चाहिए, सबसे ज्यादा स्केल किसका होना चाहिए, इस तरह का क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। So scale is length of a line on map with respect to length of that line on ground, length of line on map with respect to length of that line on the ground. अब अगर आपको ये दे दिया जाए, आपको ये दिया गया कि if, if scale is 1 centimeter equals to 5 meter, then a line of 200 meter on ground would be of how much centimeter? बताइए। स्केल क्या है? Scale is length of line on drawing या मैप, लेंथ ऑन फील्ड। उसकी वैल्यू आपको दी हुई है 1 centimetre equals to 5 metre. So length on field अगर आपको 200 दे दिया गया, लेंथ ऑन फील्ड अगर 200 मीटर दिया गया तो 200 metre into 1 centimetre divided by 5 metre, metre से मीटर कैंसिल हो गया, कितना आ गया? 40 सेंटीमीटर। ओके, तो ये हमारा स्केल। अब स्केल के अंदर फर्दर न्यूमेरिकल स्केल है, ग्राफिकल स्केल है। न्यूमेरिकल स्केल को हम रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन के अंदर लिख सकते हैं या इंजीनियरिंग स्केल में। रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन का मतलब कि one is to one thousand fractional form में रिप्रेजेंट कर दिया। अगर आप यूनिट साथ में लिख रहे हैं, जैसे 1 centimetre equals to 1 metre, 1 centimetre equals to 5 metre, तो ये इंजीनियरिंग स्केल कहलाता है। तो न्यूमेरिकल के ये दो टाइप हैं। ग्राफिकल स्केल का मतलब आपने एक एक्चुअल स्केल ड्रॉ कर दिया है, मैप के ऊपर नीचे एक स्केल बना दिया है। अब ग्राफिकल स्केल नीचे बना देने से फायदा क्या होगा कि अगर over a long period of time वो मैप या ड्राइंग अगर श्रिंक करती है तो ये स्केल भी उसी प्रोपोर्शन में श्रिंक कर जाएगा, जिसकी वजह से रीडिंग्स लेने में आसानी होगी। हम कहेंगे कि अगर हमने स्केल अडॉप्ट किया था 1 सेंटीमीटर इक्वल्स टू 10 किलोमीटर का, तो यहाँ से लेके यहाँ तक की ये जो लेंथ है ये 1 सेंटीमीटर कंसीडर की जाएगी, और यहाँ से यहाँ फिर ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, 10 किलोमीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर 1 सेंटीमीटर इक्वल्स टू 10 किलोमीटर हमने लिया तो इतनी लेंथ को 1 सेंटीमीटर कहेंगे और जो कि 10 किलोमीटर को रिप्रेजेंट करेगी। अगर वो उस प्रोपोर्शन में ही श्रिंक कर रही है तो अकॉर्डिंगली हम कैलकुलेशंस कर सकते हैं। तो ये ग्राफिकल स्केल का फायदा है कि वो उसी प्रोपोर्शन में श्रिंक कर जाएगा जिस प्रोपोर्शन में ड्राइंग श्रिंक कर जाती है। अगर आपने स्केल गलत यूज कर लिया, अगर आप फील्ड पे गए थे और आपको जो मेजरमेंट्स कर लिया आपने फील्ड पे, अब उन मेजरमेंट्स को करने के बाद आपको ये पता लगा कि आपने गलत स्केल यूज कर लिया, तो अब करेक्ट लेंथ अगर पता करनी हो तो correct length is represented by R F of wrong scale upon R F of correct scale into the measured length. R F of wrong scale upon R F of correct scale into measured length. जितना लेंथ मेजर करके आते हैं आप फील्ड में, इंस्ट्रूमेंट ने जो बता दिया वो आप यहाँ लिख रहे हैं कि वो मेजर्ड लेंथ है। तो रॉन्ग अपॉन करेक्ट आरएफ की फॉर्म में लिखना, वरना स्केल की फॉर्म में कंफ्यूजन हो जाती हैं। शब्द जो आपको याद रखना है वो आरएफ के फॉर्म में, RF of wrong scale upon RF of correct scale. So correct length आ जाएगी आपके पास। करेक्ट लेंथ से लिख लीजिए या ट्रू लेंथ से। एक्चुअल वर्ड यूज करने से बचना कि एक्चुअल लेंथ, एक्चुअल लेंथ। अब एक्चुअल लेंथ गलत वाली एक्चुअल सिचुएशन में या फिर जो ट्रू है उसकी बात कर रहे हैं कौन सा, थोड़ा कंफ्यूजिंग वर्ड रहता है। इसीलिए हमेशा करेक्ट या ट्रू वर्ड यूज करना कि ट्रू लेंथ या correct length is equal to R F of wrong scale upon R F of correct scale into measured length. यहाँ पे आपके पास अगर एरिया दिया हुआ होता या वॉल्यूम दिया हुआ होता तो अकॉर्डिंगली स्क्वायर या क्यूब यहाँ पर हम कर लेते। अब क्वेश्चन इससे रिलेटेड कैसा रहता है? A surveyor measures a distance between two points on a map of RF one is to one thousand, उसको उसने 60 मीटर बताया। बाद में उसे पता लगा कि उसने स्केल जो यूज कर लिया वो यूज किया वन इज टू फिफ्टी का। What is the correct distance between the two points? What is the correct distance between those two points? What is the correct distance between the two points?
120 is the correct answer. 120 is correct. देखें कैसे, आपने कहा कि true length, true length is equal to wrong RF upon correct RF into measured length. Wrong RF की वैल्यू कितनी है? Wrong RF, wrong representative fraction जो यूज किया वो वन इज टू फिफ्टी का यूज किया। करेक्ट कितना होना चाहिए था? वन इज टू हंड्रेड का। मेजर करके लेंथ कितनी बताई? 60 मीटर बताई। तो यहां से ट्रू वैल्यू कितनी आई? ट्रू वैल्यू आ गई two into sixty, one twenty metre. Two into sixty और one twenty metre. Clear? Next, A distance was measured between two points on the plan drawn to a scale of 1 centimeter equals to 40 meter and the result was 468. और बाद में पता लगा कि सर्वेयर ने गलत स्केल यूज किया 1 सेंटीमीटर इक्वल्स टू 20 मीटर का। ट्रू डिस्टेंस बताएं। आप सभी को वीडियो सही दिखाई दे रही है ना? ऐसा तो नहीं है कि थोड़ा स्लो मोशन में चल रही है? मतलब I am asking you about the bit rate and all that कि सब सही है। No issues, video is playing smooth.
936 correct answer, wrong RF, correct RF. अब आप यहाँ पर आरएफ की फॉर्म में इसे आप याद रखिएगा, मतलब वन अपॉन समथिंग फॉर्म के अंदर। तो रॉन्ग स्केल यूज किया one centimetre equals to twenty metre का, तो वो वन बाई टू थाउजेंड बताएगा। So one by two thousand divided by one by four thousand into measured length, तो आपका नाइन थर्टी सिक्स मीटर आ जाएगा। एक क्वेश्चन और है, वो और बता दीजिए। Surveyor measures a distance between two points, RF use किया उसने वन इज टू हंड्रेड का और वन फोर्टी मीटर बताया। बाद में पता लगा कि आर एफ वन फोर्टी की जगह उसने वन इज टू सेवेंटी ले लिया था। टू हंड्रेड मीटर आ गया। फास्ट चलना है, स्लो करना है, क्वेश्चन का टाइप क्या करना है, सेम करा दिए तीन, अलग करा दिए तीन, ये सब मास्टर पे छोड़ दीजिए। आप फिलहाल अपना काम करें आराम से। आपको क्वेश्चन करने के लिए कहा गया है वो क्वेश्चन करिए। कहाँ पे ज़्यादा कॉन्फिडेंस की ज़रूरत पड़ती है, कहाँ पर मिस्टेक्स होती हैं, ये सब मास्टर के काम है तो उसे करने दीजिए। चलो, विभिन्न प्रकार के प्राणी। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आते हैं श्रंक स्केल के ऊपर। श्रंक स्केल क्या होता है?
देखो श्रंक स्केल क्या होता है। श्रंक स्केल की हमें ज़रूरत पड़ती है जब भी आपने कोई ड्राइंग बनाई, अब वो ड्राइंग 10 साल बाद 20 साल बाद आप यूज़ कर रहे हैं उसको। मान लीजिए आपने बहुत सारा बहुत अच्छे पैसे कमाए और आपने क्या किया, वो खजाना सोना चांदी सारा क्या कर दिया, एक जगह जा कर के गाड़ दिया। फिर आपने एक मैप बनाया और उस मैप के अंदर रास्ता शो कर दिया ताकि आपकी नेक्स्ट जनरेशन्स वहाँ से वो जब खजाने की ज़रूरत पड़े उनको वो वो एक्सट्रैक्ट कर लाएँ। लेकिन होगा क्या, 10 साल 20 साल बाद वो जो मैप आपने बनाया है उस मैप को वो मैप श्रिंक कर गया, मॉइस्चर के कारण, एनवायरमेंटल कंडीशन के कारण वो श्रिंक कर गया। अब श्रिंक करने के कारण एग्जैक्ट लोकेशन नहीं मिल पाएगी उस खजाने की, तो प्रॉब्लम हो जाएगी आपके जो नेक्स्ट जनरेशन होंगी उनको। तो इसीलिए आप क्या करेंगे, उन्हें बताएंगे कि ये मैप श्रिंक कर जाता है और इसमें फिर श्रिंक स्केल, श्रंक स्केल यूज़ करना पड़ेगा कि आप ड्राइंग के अंदर आज कोई एक 10 सेंटीमीटर की लाइन है, वो हो सकता है कुछ सालों बाद वो 9 सेंटीमीटर की रह जाए। तो अब आप उसी रेशो का, उसी प्रपोर्शन का यूज करके कैसे करेक्ट डिस्टेंस फील्ड का कैलकुलेट करेंगे, उस मैप को पढ़ के, उस श्रंक वाले मैप को पढ़ के कैसे करेक्ट फील्ड का डिस्टेंस यूज करेंगे, कैसे फील्ड डिस्टेंस आप करेक्ट बताएंगे, तो वो आप श्रंक स्केल का यूज करके बता पाएंगे। तो श्रंक स्केल आपको बताता है कि जब मैप श्रिंक कर गया है, मैप के ऊपर आपने ग्राफिकल स्केल नहीं दिया है, तो आप कैसे करेक्ट फील्ड डिस्टेंस कैलकुलेट करते हैं। If graphic, graphical scale is not drawn on the plan and the sheet on which the plan is drawn shrinks due to variation is in atmospheric condition, it becomes essential to find out the shrunk scale of the plan. तो श्रंक स्केल आप कैसे बताते हैं? Shrinkage factor into original scale. Original scale मतलब आज आपने कहा कि 1 centimetre of drawing represent 1 metre of field, तो वो, वो वाला ओरिजिनल स्केल। तो shrinkage factor into original scale. Shrinkage factor या श्रिंकेज रेशियो क्या होता है? श्रंक करके जो लेंथ कितनी हो गई कि 10 सेंटीमीटर की लाइन 9 सेंटीमीटर हो गई, तो shrunk length 9 centimetre divided by actual length जो उसकी थी 10 centimetre. Shrunk scale upon original scale, इस फॉर्मूले को अगर आप यूज करेंगे तो shrunk scale upon original scale shrinkage factor के बराबर होता है, और ये shrunk length upon original length के भी बराबर होता है। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन कैसे बनेंगे आपके सामने है। An old map was drawn with RF one is to two thousand. ये RF use करके ड्रॉ किया गया ओल्ड मैप को। The sheet of map shrinks with the shrinkage ratio of, आपको डायरेक्टली ये दे दिया कि श्रिंकेज रेशो कितना है। श्रिंकेज रेशो है ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी टू, कि पुराने ज़माने में जब आपने वो ड्राइंग बनाई तो वो 22 सेंटीमीटर की अगर एक कोई लाइन थी उस पर, वो आज 20 सेंटीमीटर की ही दिखेगी। Then calculate the corrected shrunk scale या R F for the map. Shrunk scale बताना है मतलब अब आपको। अब इस केस में पेड कोर्स में क्या एडवांस है? पेड कोर्स में हम रॉकेट पे बिठा के चांद पे लैंड कराते हैं सीधा। देखो दोस्त, पेड कोर्स पे पढ़ना है, यूट्यूब पे पढ़ना है, ये सब आपकी चॉइस होती है, ठीक है। एट द एंड कोशिश यही की जाती है कि जो पेड कोर्स में पढ़ रहा है उसको उसके करस्पॉन्डिंग बेनिफिट हो, उसे भी ये लगे कि हाँ उसे बहुत कुछ सीखने को मिला, बहुत टाइम मिला उसको, और सारी उसकी जो भी डाउट्स प्रॉब्लम थी सारे एड्रेस हुए। बात आती है यूट्यूब की, तो मास्टर का इंटरनल इंस्टिंक्ट ये कहता है कि हाँ जो अफोर्ड नहीं कर सकता वो भी पढ़ पाए, उसे भी मौका मिले, तो वो यूट्यूब पे भी पढ़ सकते हैं। अब चॉइस एट द एंड आपकी होती है, ठीक है। मैं कभी आपको ये नहीं बोलूँगा आप पेड कोर्स लो ही लो, आपकी चॉइस, आपका मन करे तो लो, नहीं मन करे तो मत लो, जहाँ से मन करे आप वहाँ से पढ़ो। लेकिन आप एक दोस्त के नाते समझ लीजिए, छोटे या बड़े भाई के नाते समझ लीजिए, कैसे भी समझ लीजिए, अपना टाइम मत वेस्ट कीजिएगा। जैसे भी पढ़ें, जहाँ से भी पढ़ें, जिस सोर्स से भी पढ़ें, ऑफलाइन ऑफ, ऑफलाइन पढ़ रहे हैं, ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, इस चैनल से पढ़ रहे हैं, कहीं से भी पढ़ रहे हैं, पेड पे पढ़ रहे हैं, फ्री कोर्स में पढ़ रहे हैं, लेकिन एक फिक्स रास्ता बना करके उस पर लग जाइए बस। ऐसा नहीं है कि एक दिन कुछ चेक कर रहे हैं, एक दिन कुछ वेरीफाई कर रहे हैं। एक बार वेरिफिकेशन जितने करने हैं कर लीजिए और उसके बाद आप स्ट्रिक्ट रह जाइए कि हाँ अब इस मोड से, इस मीडियम से मुझे पढ़ाई करनी है। देखें श्रिंकेज रेशियो आपके पास आ गया। आपको बेसिकली क्या करना है, आपको बताना है कि श्रंक स्केल क्या है। Shrunk scale is equal to shrinkage factor into original scale. Shrunk phase, shrunk scale is equal to shrunk scale is equal to shrinkage factor into original scale. अब श्रिंकेज फैक्टर कितने का है, ट्वेंटी बाय ट्वेंटी टू का है, इनटू ओरिजिनल स्केल कितना है, ओरिजिनल स्केल वन अपॉन टू थाउजेंड का है, वन अपॉन टू थाउजेंड का है। अब ये टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे आपके पास क्या आ जाएगा, वन अपॉन ट्वेंटी टू हंड्रेड।
अब इसका मतलब क्या हुआ, ये जो श्रंक स्केल हम पढ़ रहे हैं इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब आप कुछ इस तरह से समझ सकते हैं कि जब ओरिजिनल, अब इसको कंपेयर कर लेते हैं, कंपैरेटिव स्टडी थोड़ी सी देख लेते हैं कि ओरिजिनली हुआ क्या, या पुराने ज़माने में जब वो ड्रॉ किया गया तो ओरिजिनल सिचुएशन में क्या हुआ। ओरिजिनल सिचुएशन में ये हुआ कि एक 22 सेंटीमीटर की लाइन थी, एक 22 सेंटीमीटर की लाइन थी मैप के ऊपर, जो कि किसको रिप्रेजेंट कर रही होगी। अगर हमने स्केल अडॉप्ट कर लिया, अगर हमने ओरिजिनल स्केल अडॉप्ट किया था one is to two thousand, one is to two thousand हमने स्केल ले लिया, तो आप ऐसे लिख लीजिए कि 22 सेंटीमीटर इंटू 2000 कर लीजिए, तो 22 इंटू 2000 ये फील्ड का लेंथ आ गया, फील्ड के ऊपर उसकी लेंथ आ गई, तो फील्ड पर उसकी लेंथ कितनी आ गई, 44,000 सेंटीमीटर, या फिर आप इसे 440 मीटर लिख सकते हैं। ये आ गई। ये ओरिजिनल सिचुएशन में ऐसा हुआ होगा। अब आज क्या हो गया, ये ओरिजिनल या पास्ट में हुआ था ऐसा, आज क्या हुआ, टुडे what happened कि अब वो लाइन 20 सेंटीमीटर की हो गई मैप के ऊपर, अब वो लाइन 20 सेंटीमीटर की हो गई श्रिंक करके, श्रिंकेज आ गया। अब अगर आप one is to two thousand वाला जो ओरिजिनल स्केल है, अगर आज आप ओरिजिनल स्केल यूज करते हैं one is to two thousand वाला, तो एरर आ जाएगा। आप तो बताएंगे कि ये वैल्यू कितनी आई, 40,000 आई, लेकिन गलत हो जाएगा, एक्चुअल लेंथ तो 40,000 नहीं है, 44,000 है। तो आपको क्या यूज करना होगा, आप यूज करें श्रंक स्केल। तो आप श्रंक स्केल यूज करिए कौन सा, वन अपॉन ट्वेंटी टू हंड्रेड वाला। तो ये वन अपॉन ट्वेंटी टू हंड्रेड वाला श्रंक स्केल आपको क्या बताएगा कि फील्ड लेंथ कितनी है, फील्ड लेंथ बता देंगे आप ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी टू हंड्रेड, तो फोर्टी फोर, फोर्टी फोर थाउजेंड आ गया, 44,000 आ गया। तो आपको ये समझ में यहां से आ जाएगा कि ये श्रंक स्केल ने क्या हेल्प की। ट्रू डिस्टेंस मेजर करने में श्रंक स्केल हमारी मदद कर देता है कि अगर आज के समय वो लाइन श्रंक कर गई है तो आप डायरेक्टली श्रंक स्केल का यूज करें और वो ट्रू डिस्टेंस पता कर पाएंगे आप।
So this was about shrunk scale और कैसे उसका यूज करना है। ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, श्रिंकेज फैक्टर कैलकुलेट करवा ला, करवा लेता है आपसे कि 10 सेंटीमीटर की लाइन है, आज 9.7 सेंटीमीटर की हो गई तो श्रिंकेज फैक्टर कितना है या श्रिंकेज रेशो कितना है। क्वेश्चन ऐसे पूछ लेता है कि श्रिंकेज रेशो अगर सो एंड सो है और ओरिजिनल लेंथ ऑफ लाइन इतनी थी तो श्रंक लेंथ कितनी होगी, तो इस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछ लेता है। या फिर आपसे पूछ लेता है कि shrunk scale so and so, original scale इतना, श्रंक लेंथ इतना, तो ओरिजिनल लेंथ कितनी होगी, तो या इस इक्वेशन का यूज करवा लेता है। तो श्रंक स्केल से इन एंड अराउंड ये वाले क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं हमारे अगले सेशन के अंदर कल शाम को 9 बजे यूट्यूब पर, मंडे टू फ्राइडे 9 पीएम हमारा टाइम रहेगा। हम पढ़ रहे हैं Civil Engineering का सब्जेक्ट surveying. अगर आपको ये सेशंस अच्छे लगते हैं तो आप लाइक कर सकते हैं और ये लाइव स्ट्रीम खत्म होने के बाद आप कमेंट करके भी हमें बता सकते हैं कि ये सेशंस आपको कैसे लगे। साथ ही साथ में आपके कोई वैल्यूएबल सजेशंस, फीडबैक्स हैं तो वो भी आप नीचे कमेंट्स में लिख सकते हैं। TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर सकते हैं, यूट्यूब चैनल पे सब्सक्राइब करना चाहें तो कर सकते हैं, app डाउनलोड कर सकते हैं अगर आप Civil Engineering कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। App के ऊपर अभी एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग सब्जेक्ट शुरू हुआ है ट्वेंटी फिफ्थ को, मंडे टू फ्राइडे सुबह 9 बजे और 11 बजे दो सेशंस हमारे होते हैं। Thank you so much, see you again in next session. Till then take care, bye bye, good night.